आज हम आपको बॉलिवुड की पांच रियल जोडियों से जूड़ी एक ऐसी बात बताने जा रहे हैं जिससे शायद आप अंजान होंगे ये सारी जोडियां बॉलिवुड की पसंदिदा जोड़ी भी मानी जाती है क्या आप जानते हैं कि सिध्धार्ट मलहोत्रा अपने वाइफ क्यारा आडवानी को या फिर रनवीर सिंग अपनी पत्नी दीपिका पादुकोन को घर में यूनिक नेम से बुलाते हैं अगर नहीं तो चलिए आपको बताते हैं सदी के महानायक अमिताब बच्चन, मशूर एक्टर रनवीर सिंग, विकी कोशल, अभिशेक बच्चन और सिधार्ट मलहोत्रा की पत्नीयों के नाम भी बॉलिवुड की मशूर अभिनित्रियों की लिस्ट में शुमार है बॉलिवुड की ये पांच रियल जोडिया लोगों के बीच काफी मशूर है और आज हम आपको बताएंगे कि ये सारे एक्टर अपनी अपनी पत्नियों को किस किस नाम से बुलाते हैं वैसे बॉलिवुड में नामों को लेकर खुब चर्चाय होती रहती है चाहे वो किसी स्टार के बेटे का नाम हो या फिर उनकी बेटी या पत्नी का नाम हो इसे जानने के लिए लोगों में काफी उत्तुता रहती है इसलिए आज हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि ये पाँच मशूर बॉलिवुड सितारे अपनी अपनी पत्नियों को क्या क्या कह कर बुलाते है बॉलिवुड के मशूर एक्ट्रेस कैटरिना केफ की शादी मशूर एक्टर विकी कोशल के साथ 9 दिसंबर 2021 को हुई थी मशूर एक्टर सिधात मलहोत्रा ने 7 फरवरी 2023 में एक्ट्रेस क्यारा आडवानी से शादी रचाई थी वही शादी के पहले दोनों ने काफी समय तक एक दूसरे को डेट भी किया था मीडिया रिपोर्ट सिमाने तो सिधात अपनी वाइज क्यारा आडवानी को तीन नाम से बुलाते हैं लव, की, और बे रनबिर सिंग बिक्रच अभीनेता रनबिर सिंग और मशूर एक्टरिस दिपिका पादुकोन की लव स्टोरी ने खूप सुर्ख्यां बटोरी थी और काफी समय तक एक दूसरे को डेट करने के बाद दोनों ने 14 नवंबर 2018 में शादी रचाई थी बतादे रनबिर अपने वाइफ दिपिका तोथ किसली कहकर बुलाते हैं अमिताब बच्चन पिछले पांच दश्कों से बॉलिवूड में सक्रिये हैं और लगातार अपने दमदार अभिने से लोगों का दिल जीत के चले आ रहे हैं बतादे अमिताब की शादी जया बच्चन से 3 जून 1973 को हुई थी अमिताब अपनी वाइफ जया बच्चन को पहले मैडम कहकर बुलाते थे लेकिन अवध देवी जी कहते हैं अभिशेक बच्चन सदी के महानायक अमिताब बच्चन के बेटे हैं अभिशेक बच्चन की शादी बॉलिवुट की मशूर एक्रेस एश्वरिया राय से 20 अपरेल 2007 में हुई थी मेडिया रिपोर्ट्स के माने तो अभिशेक अपनी वाइफ एश्वरिया को एश कहकर बुलाते हैं और प्यार से वाइफी कहते हैं वैल किसकी वाइफ का निकनेम आपको सबसे यूनिक लगा कॉमेंट करके जरूर बताएं और आज की वीडियो में इतना ही मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए आप अपना खयाल रखिए अलाहाफिस